नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर बिहार से निकलकर सामने आ रही है। बिहार में जहां 13 मई को 5 लोकसभा सीटों पर चुनाव होने हैं और चौथे चरण के लिए जहां प्रचार प्रसार थम चुका है, तो वहीं समस्तीपुर की सीट पर चिराग पासवान कहीं ना कहीं फंसते हुए जरूर नजर आ रहे हैं। Voting से ठीक पहले चिराग पासवान को रोकने की कोशिश की गई है। आपको बता दें कि बिहार के वैशाली में चिराग पासवान जनसंपर्क करते हुए नजर आ रहे थे, प्रचार प्रसार के लिए जा रहे थे, लेकिन देखा जाए तो बिहार के वैशाली में चिराग पासवान की प्रचार वाली गाड़ी पर हमला हो गया। ये बात बीते दिन की है, यानी कि बात 11 मई की है, जब चिराग पासवान वैशाली जा रहे थे। आपको बता दें, जानकारी के अनुसार कि उनके प्रचार गाड़ी पर हमलावरों ने हमला कर दिया। इतना ही नहीं, प्रचार गाड़ी को गांव में एंट्री करने से भी रोका गया। इसके साथ ही गाड़ी में लगे पोस्टर और बैनर को भी फाड़ दिया गया। बताया जा रहा है कि हमलावरों ने ड्राइवर के साथ बदतमीजी करने के साथ-साथ मारपीट कर उन्हें जख्मी कर दिया। हमले का आरोप आरजेडी कार्यकर्ताओं पर लगाया जा रहा है, लेकिन जहां आरोप आरजेडी कार्यकर्ताओं पर लगाया जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ चिराग पासवान को लेकर देखा जाए तो यहां पर जनता की नाराजगी उनके प्रति साफ तौर पर जाहिर होती हुई भी दिखाई दे रही है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि आज चिराग पासवान एनडीए के साथ जुड़े तो हैं, लेकिन एनडीए उनका साथ सिर्फ और सिर्फ मजबूरी में देती हुई नजर आ रही है। अब हमला यहाँ पर उनकी गाड़ी पर हुआ, लेकिन चिराग पासवान इस घटना के दौरान वहाँ पर मौजूद नज़र नहीं आए और ऐसे में वो बाल-बाल बच जाते हैं। लेकिन देखा जाए तो हमलावरों ने उनकी गाड़ी को तोड़ने की कोशिश की, उनके ड्राइवर को ज़ख्मी करने की कोशिश की। अब ऐसे में देखना होगा कि क्या इसका असर Voting के दौरान भी पड़ता हुआ नज़र आएगा या फिर नहीं।